Good morning students, आज हम class 6 के mates का exercise 4a, जिसमें question number 1 और 2 हमने इससे पहली किया था, आज हम question number 3 करेंगे Question number 3 में क्या करेंगे, solve the following by using associative property यहां पर जो numbers दिये गए हैं, उनको हमें associative property के through solve करना है तो associative property में क्या कहता है, a plus b plus c is equal to a plus b plus c यहांनि कि यह left side और right side दोनों equal होना चाहिए तो हमारे पास यहां पर क्या है, हमारे पास a is equal to 87 है, b is equal to 64 है और c is equal to 36 है तो हम इसके साब से इसी को put करते हैं, 87 plus 64 plus 36 is equal to 87 plus b plus c, 64 plus 36 अब हम इन दोनों को add करते हैं, पहले इनको add करते हैं, यहां हम दो लफ side को 7 plus 4, 11, 8 plus 6, 14 plus 1, 15, 151 यहां plus 36 is equal to 87 plus इन दोनों को add करते हैं, 6, 4 होगे, 10 6, 3, 9 plus 1, 10 अब हिन दोनों को add करो, left side को और right side को अलग side करो, तो 6 plus 1, 7, 5 plus 3, 8 और यहां पर आगया हमारा 1, is equal to, यह 100 plus 87 is equal to 187, तो यह left side और right side दोनों equal आगया, इसलिए हमारा property जो है, एपलाइट हो चुगा है, अब यह था हमारा question number, थार का a part, आप हम देखते हैं, इसका b, b में क्या कहे रहा है, देखिए, 367 plus 243 plus 57, हमारे पास a इतना है, b इतना है, और c इतना है, तो property के साब से, a plus b plus c is equal to a plus b plus c, तो यह दोनों यानि की equal होना चाहिए हमें, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर, 367 a हो गया है, plus 243 b, plus 57 हमारा c है, is equal to यहाँ पर, 367 हमारा a है, plus b, 243 है, plus 57 c है हमारा, आप हम क्या करते हैं, इन को add करते हैं सबसे पहले, 7 plus 3, 10, 6 plus 4, 10 plus 1, 11 हो गया, 3 plus 2, 5, 5 plus 1, 6, plus 57, is equal to, 367 को बाहर रखे, प्लस, यहाँ पर बीच में प्लस आएगा, 7 plus 3, that is 10, 5 plus 4, 9 plus 1, 10 फिर से, तो, 2 plus 1, 3, 300 हो गया, अब यहाँ पर, इन दोनों का अलग करो, और इसको अलग से add करो, 7 plus 0, 7, 5 plus 1, 6, और यहाँ पर, 6, is equal to, 7 plus 0, 7, 6 plus 0, 6, तो, यहाँ पर, 3 plus 3, 6, 667, left side और right side दोनों equal आ जाते हैं, तो, इस तरह से हमें, यहनि की, society property, use करके, हमें, इनका solution निकालना था, तो, यह, question number 3 में से, A और B में ने करके दिया है, आप लोगं को, बाकी जो parts है, जैसे, इस में से, question number 3 में से, C, D, E, F, O, आप, कर लेना, अब हम आते हैं, इसके बाद question number 4 पे, question number 4 में क्या कह रहा है, question number 4 हमारे पास, यहाँ पर है, fill in the blanks, यहाँ पर जो blanks है, उनको fill करना है, तो, A पाद जैसे हमारे पास क्या है, 90 plus 73 plus 10 plus 7 is equal to 100 plus dash dash, अब हम भी क्या करना है, सबसे पेले तो, इनको, यहाँ पर जो left side में जिदने भी number से इनको, add करना है, 90 plus 10, 100 हो गया, 100 plus 73, 173 plus 7, 173 plus 7 हो गया, is equal to 100 plus dash dash, तो इन दोनों को add करो, 7 plus 3, 10, 7 plus 1, 8, और यहाँ हमारा, तो यह जो हे left side 180 हो गया, और यहाँ पर हमारे पास 100 है already, plus हमें dash dash add करना है, तो यहाँ पर अगर 180 हो जाते हैं, तो यहाँ पर 100 है, और यहाँ पर 80 plus करने पर यह आजाएगा, 180, हमें क्या करना है, दोनुंग left side और right side को equal बनाना है, तो यह question number 4 का A पार्ट था, बाकी पार्ट जो बचते हैं B, C, D, वो आप कर लेना, तो question number 5 में से हम 5 and 6 नेक्स्ट वीडियो में discuss करेंगे, आज के लिए इना काफी, thank you, have a nice day.